क्रिये मित्रों, हम दैनिक शिरी राम चरित मानस का पाठ अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी मित्रों को शुनाते हैं। आप सभी मित्रों से हम शादर नम्र निवेदन करते हैं कि मेरे चैनल पर आके मेरे द्वारा कहे गई राम कथा को शुनें। और हमारे कथा कहने में हमसे जो तुरूटिया हो ओ कॉमेंट के माध्यम से हमें बतावें कि मेरे द्वारा कही गई कथा आपको कैसी लगी ऐसे कथा को हम आगे वराते हैं कल प्रताप भानु की कथा कहें जिसमें विप्रस्राप के कारण उनका जन रावन के रूप में हुआ तो आईए शुख संपती असुत सेन सहाई जय प्रताप भल बुद्धी बराई अनितनूतन असब बाढ़त जाई अजिमी प्रतिला भलोभ अधिकाई शुख संपती पुत्र शेना शहाईक जय प्रताप भल बुद्धी और बराई ये सब उसके नित्य नए ही बढ़ते जाते थे जैसे प्रतेक लाब पर लोग बढ़ता है अतिवल कुम्भ अकरन सब्राता अज्ये ही कहु नहीं प्रतिवट जगत जाता अकरई पान असोवई खट मासा अज्यागत हो इति हूँ पूरत रासा अत्यंत बलवान कुम्भ करन सा उसका भाई था जिसके जोर का जुद्धा जगत में पैदा ही नहीं हुआ वह मदिरा पीकर छो महिने शोया करता था उसके जागते ही तीनों लोकों में तहलका मज्याता था जो दिन प्रती आहार करशोई अबिश्व बेगी सब चोपट होई शमर धीर नहीं जाई बखाना अत्य ही समामी तबीर बलवाना यदी वह परती दिन भोजन करता तब तो संपुर्ण विश्व सिग्रिहीं चोपट हो जाता खाली हो जाता रंधीर ऐसा था जिसका बर्नन नहीं किया जा सकता लंका में उसके ऐसे और संख बलवान भीर थे अब बारिदनाद अजेठसुततासु अभटमहु पर्थमलीक जगजासु अजेही नहोई अरनसा नमुक कोई अशुरपुरा नित ही परावन होई मेगनाध रावन का बड़ा लरका था जिसका जगत के जुद्धा में पहला नमबर था रन में कोई भी उसका सामना नहीं कर सकता था स्वर्ग में तो उसके भैसे नित्य भागदर मची रहती थी अकुमुख अकमपन अकुली शारदा धूम केतु अतिकाय एक एक जग जीती सका ऐसे सुभट निकाय इसके अत्रिक्त दुर्मुख अकमपन बज्रदंत धूम केतु और अतिकाय आदी ऐसे अनेक योध्या थे जो अकेले ही सारे जगत को जीत सकते थे अकाम रूप अजान ही सब माया असपन हुजिन के धरम नदाया अदस मुख बैठ अशभा एक बारा अदेखिया मितया पन परिवारा सभी राक्षस मनमाना रूप बना सकते थे और आशुरी माया जानते थे उनके दयाधर्म स्वप में भी नहीं था एक बार सभा में बैठे हुए रावन ने अपने अगनित परिवार को देखा अशुत समूह अजन परिजन नाती अगने को पार निसा चर जाती असे नभी लोकी असा हजय अभी मानी अब बोला बचन क्रोध मदसानी उत्र पोत्र कुटुम्बियों और शेवक धेर के धेर थे शारी राक्षसी की जातियों को गिनी ही कौन सकता था अपनी शेना को देखकर सुलहाब से अभी मानी रावन क्रोध और गर्व में शनी हुई बानी बोला सुना हु सकल अरजनी चर जूथा हमरे बैरी भी बुद्ध बरूथा अत्येसा नमुख अनही करा ही लराई अद्देखी सवलरी पुजाही पराई ये समस्त राक्षस के दलों सुनो देवतागन हमारे शत्रू हैं वे सामने आकर जुद्ध नहीं करते बलवान शत्रू को देखकर ही भाग जाते हैं अत्यनकर मरन आये कबिदी होई अकहओ बुजाओ सुना हुआ बसोई अद्द्ध भोजन अमकहों मसराधा असब के जाई करहू तुम बाधा उनका मरन एक ही उपाय से हो सकता है मैं समझा कर कहता हूँ अब उसे सुनो उनके बल को बढ़ाने वाले ब्राह्मान भोयन यग्यहवन और स्राध इन सब में जाकर तुम बाधा डालो चुदाहीन बलवीन सुरा सहज ही मिलही आई अतब मारियों किछारियों भली भाती अपनाई भूक से दुर्बल और बलहीन होकर देवता सहज ही मिलेंगे तब उनको मैं मार डालूंगा अत्वा भली भाती अपने अधीन करके शोर दूंगा अमे घनाद अकहु पुनिह करावा अदिन्ही सिख बलु बैरु बढ़ावा अजे सुर समर अधीर वलवाना अजिने के लरीवे करय अभिमाना फिर उसने बेगनाद को बुलवाया और सिखा पढ़ा कर उसके बल और देवताव के प्रती बैर भाव को उत्तेजना दी फिर कहा हे पुत्र जो देवतारान में धीर और बलवान है और जिने लरने का अभिमान है ती नहीं जीती अरनाने सुबांदी अउठी सुत पितु अनुशासन कांदी यही विधी सवही अज्यादिनी आपनु चले उगदा कर लिन्ही उन्हें जुद में जीत कर बांध कर लाना बेटे ने उठकर पिता की अज्याद को शिरोधार्ज किया इसी तरह उसने सब को आज्यादी और आप भी हाथ में गदा लेकर चल लिया अच्छलत दसानन अडोलत यवनी अगर जत गर्भ अस्त्रवहिशुर रवनी अरावन आवत अशुने हुसकोहा अदेवनत के मेरु गिरी खोहा रवन के चलने से फिर्थवी जग मगाने लगी और उसकी गर्णा से देवर्मनियों के गर्ध गिरने लगे रवन को क्रोश सही आते हुए सुनकर देवताओं ने सुमेरी उपर बत्ती गुफाएं तक की भाग कर सुमेरी की गुफाओं का आश्रे लिया अदिग पालन के अलो का सुहाए असुने सकल दसान न पाए अपुनी पुनी शिंघ नाद करी भारी अद्देवतन गारी पचारी दिखपालों के शारे सुम्दर लोगों को रवन ने सुना पाया वह बार बार भारी सिंगर ना करके दिवताओं को लर्कार-लर्कार का गालिया देता था। प्रंतु से ऐसा जुद्धा कही नहीं मिला। अनुष्य देवता और नाग सभी के पीछे वह हठ पुर्वक पर गया। किसी को भी उसने शांती पुर्वक नहीं बैठने दिया। ब्रह्माजी की स्रिष्टी में जहां तक सरीरधारी इस्ति पुर्ष्टे शवी रावन के अधीन हो गये। आया सुकरही अश्य कलब है भीता अन्न वही आई नित चरा नभी नीता। डर के मारे सब ही उसकी आज्यां का पालन करते थे और नित्याकर नम्रता पुर्वक उसके चर्णों में शीरनवाते थे। अभूजवल विष्वबस्य करी राकेसि को न स्वतन्त,मंडली कमनी रावन,राजकरईन जमंत्र। उसने भूजाओं के बल से सारे भी सुकुमश्य में कर लिया। किसी को स्वतंत्र नहीं रहने दिया इस्प्रकार मंडली के राजाओं का शिरुमनी रावन अपने छानुसार राजी करने लगा अदेव जक्ष गंधर वनर अकिंदर नाग कमारी जीति बरीनी जबाहु बला बहुष उंदर वर नारी डेवता यक्ष गंधर मनुष किंदर और नागों की कन्या तथा बहुत सियान सुंदरी और उत्त्ध मिस्त्रियों को उससने अपनी भूजाओं के बल से जीत कर ब्याह लिए इंद्रजीत असन जो कछुका है उँ असोज सब जनु पहिले ही करी रहे उँ अपर्था मही जिन्ह कहू आयसु दिन्हा अतिनकर आचारित सुन नहुँ जो किन्हा मेघनाथ से उसने जो कुछ कहा उसे उसने मानो पहले ही कर रखा था अर्थात रावन के कहने भर की दे देर थी उसने आग्या पालन में तनी भी देर नहीं की जिनको रावन ने मेघनाथ से पहले ही आग्या देर रखी थी उन्होंने जो कर्तूते की उन्हें सुनो अदेखत भीम अरूप सब पापी अनिसी चरनिकर देव परितापी अकरहीं उपद्रव असुर निकाया अन्ना रूप धर अहीं करी माया सब राक्षसों के समुह देखने में बरे भयानक पापी और देवताओं को दुख देने वाले थे वे असुरों के समुह पद्रव करते थे और माया से अने को प्रकार के रूप धरते जहीं विधी होई धर्मनी रमूला असो सब करहीं बेद प्रतिकूला जहीं जहीं देश अध्वेन उद्विय पावहीं अन्नगर गाउ पुरा आगी लगावहीं जिस प्रकार धर्म की जर्कटे वे सब वे वही सब वेद विरुद्ध काम करते से थे जिस जिस अस्थान में वे गउ और ब्राह्मनों को पाते थे उसी नगर गाउं और पुर्वे में आग लगा देते थे असुब आचारना अकतहु नहीं होई अदेव भी प्रगुरमान नकोई अनहीं हरी भगती अजग्यत अपग्याना अस्पन हुसुनियन बेद पुराना उनके डर से कहीं भी शुबाचरन ब्राह्मन भोजन यग विश्राद आदी नहीं होते थे देवता ब्राह्मन और गुरु को कोई नहीं मानता था ना हरी भक्ती थी ना यग्यत अपग्यान था वेद और पुरान तो स्वप्न में भी सुनने को नहीं मिलता था अज्यप जोग विरागा तप मख भागा स्रवन सुनेद ससीशा आप नूठी धावई रहे नपावई धरिसव घालाई खीशा असब्रस्ट अचारा भाशन सारा धर्म सुन नहीं नहीं काना तेही बहु विधीत्रा सई देशनी का सई जोग वेद पुराना जब जोग वेराग्य तप थायग्य में देवताओं के भाग पाने की बातरावन कहीं कानों से सुन पाता तो उशी शमय स्वेंग उठ धर्ता कुछ भी रहन नहीं पाता वह सब को पकर कर विद्ध्वांस कर डालता था संसार में ऐसा भरस्त आचरन फैल गया कि धर्म तो कानों में भी शुन्ने में नहीं आता था जो कोई वेद और पुरान कहता था उसको बहुत्तरा से त्रास देता और देश से निकाल देता था अबर निन जाई अनीति अगोर निसाचर जोकर ही हिंसा परयाती प्रीत तिने के पाप ही कवनी मीती राक्षस लोग जो घोर अत्याचार करते थे उसका बर्नन नहीं किया जा सकता हिंसा पर ही जिनकी प्रीती है उनके पापों का क्या ठीकाना अब बाढे खल अब बहु चोर जुआरा अज्ये लंपट परधन परदारा अम्मा नहीं मा तु पिता नहीं देबा असाधुन सनकर बाब ही सेबा पराय धन और पराय इस्त्री परमन चनाने वाले दुस्त चोर और जुआरी बहुत बढ़ गए लोग माता पिता और देबताओं को नहीं मानते थे और साधुन कि शेवा करना तो दूर रहा उल्टे उनसे सेवा करवाते थे अजिन के यह आचरन भवानी अते जान हुनि सिचर सब प्रानी अति सै देखी धर्म के गलानी अपरम सभीत धरा अकुलानी श्री शिवजी कहते हैं कि हे भवानी जिनके ऐसे आचरन है उनसा प्रानियों को राक्षा सी शमजना इस प्रकार धर्म के परती लोगों को अति सै गलानी देखकर प्रिथिवी अत्यंद भायवीत एवं ब्याकुल होगें अगिरी सारी शिंदू अभारा नहीं मोही अज्जा समुही गरुएक परद्रोही अशकल धर्म अदेख़ई भी परीता अक कही न सकई राब न भैभीता और सोचने लगी परबतो नदियों और समुद्रों का बोज मुझे इतना भारी नहीं जान परता जितना भारी मुझे एक परद्रोही माने दूसरों का अनिस्त करने वाला लगता है पिरत्वी शारे धर्मों को भी प्रीत देख रही है पर रावन से भैभीत हुई वह कुछ बोल नहीं सकती। प्रित्वी ने रोकर उनको अपना दुख सुनाया पर किसी से कुछ काम न बना। कचून बसाई जाकर तैदासी सोव बिनासी हमरे उतोर सहाई कब देवता मुनी और गंधर्व सब मिलकर ब्रह्मा जी के लोक माने शत्व लोक गए भाई और सोक से अत्यंत व्याकुल बेचारी प्रित्वी भी गव का सरिर्धारन किये हुए उनके साथ थी। ब्रह्मा जी सब जान गए उन्होंने मन में अनुमान किया कि इसमें मेरा कुछ भी बस नहीं चलेगा तब उन्होंने प्रित्वी से कहा कि जिसकी तुदासी है वही अभिनासी हमारा और तुमारा दोनों कहें अधारनी धाराही मन धीर कहबिरंची हरी पदशुमिरी जानत जने की पीर प्रभु भन जहीं दारु नभी पती ब्रह्मा जी ने कहा कि हे धर्ती मन में धीर्यस धारान करके स्रीहरी के चरन का आस्मरान करो प्रभु अपने दास्वे को पीरा को जानते हैं यह तुमारे कठ प्रभु करने लगे कि प्रभु को कहां पाबे ताकि उनके सामने पुकार करें कोई बैकुन्ट पुरी जाने को कहता था तो कोई कहता था कि वही प्रभु शीर समुद्र में निवास करते हैं जाके हिर्दय अभगती जासी प्रीती अप्रभु तहां प्रकट सदात ही रीती तेही समाज अगिरिजा मैं रहेऊ अब सरपाई बचन एक कहेऊ जिसके हिर्दय में जैसी भगती और प्रीती होती है प्रभु वहां उसके लिए सदा उसी रीती से प्रकट होते हैं ये पारबती उस समाज में मैं भी था अब सर पाकर मैंने एक बात कहें कि हरी ब्यापक असरबत्र शमाना अप्रेम ते प्रगट हो ही मैं जाना अदेश काल अदिसी बीदिशों माही मैं तो यह जानता हूँ कि भागवान सब जगह समान रूप से ब्यापक है प्रेम से वे प्रकट हो जाते हैं देश काल अदिसा अदिसा में बताओ ऐसी जगह कहां है जहां प्रभु नहीं हो अग जग मैं असव रहित बिरागी अप्रेम ते प्रभु प्रगट जिमियागी अमोर बचन असब के मन माना असादु शादु करिब्रम्ह बखाना वे चराचर में व्याप्त होते हुए ही शव से रहित और बिर्यक्त हैं उनकी कहिया सकती नहीं है वे प्रेम से प्रकट होते हैं जैसे अगनी प्रणतु जहां उसके लिए अरनी मन्थादी शाधन किया जाते हैं वहाँ वह प्रकट होती है इसी प्रकार सर्वत्र व्याप्त भागवान भी प्रेम से प्रकट होते हैं मेरी बात सब को प्रिय लगी ब्रह्मा जी ने शादू-शादू कहकर बराई की मेरी बात सुनकर ब्रह्मा जी के मन में बड़ा हर सुगा उनका तन पुलकित हो गया और नेत्रों के प्रेम के आशुब आने लगे तब धीर बुद्धी ब्रह्मा जी शाब्धान होकर हाथ जोर कर अस्तूती करने लगे कि जय जय सुरनायक जन सुखदायक प्रनत पाल भग बंता गोद्वी जय हितकारी जय सुरारी सिंधु सुता प्रिय कंता पालन सुरधारानी यदबूता करानी मरा मन जानाई कोई यो सहज अक्रिपाला दीन दयाला करऊ अनुग्रह सोई ये देवताओं के स्वामी शेवको को सुख देने वाले सरनागत की रक्षा करने वाले भगबान आपकी जय हो ये गोब्रामनों का हित करने वाले असुरों का विनास करने वाले समुद्र की कन्या स्री लक्षमी जी के प्रियस्वामी आपकी जय हो ये देवताओं और प्रिथवी क्या पालन करने वाले आपकी लीला अदभूत है उसका भेद कोई नहीं जानता ऐसे जो सुभाव से ही क्रिपालू और दीन दे अलू है वही हम पर क्रिपा करें जय जय अभिनासी सब घट बासी जापक परमानन्दा अभिगत गोतीतं चरित पुनीतं माया रहित मुकुंदा जय ही लागी बीरागी अती अनुरागी विगत मुह मुनी ब्रिंदा निसी बासर ध्यावईं गुनगनगावईं जय अती सच्चिदा नंदा ही अभिनासी सब के हिर्दय में निवास करने वाले अंतरजामी सर्व ब्यापक परमानद सुरूप अग्ये इंद्रियों से परे पवित्र चरित्र माया से रहित मुकुंद आपकी जय हो जय हो इस लोग और परलोग के सब भोगों से बिरक्त तथा मों से सर्वता छूटे हुए ज्यानी मुनि ब्रिंद भी अत्यंत अनुरागी प्रेमी बनकर जिनका दिन राद दिन ध्यान करते हैं और जिनके गुनों के समुका गान करते हैं उन सचिदा नंद की जय हो अज्य ही स्रिष्टी उपाई त्रिविध बनाई संग सहाए नदूजा सोकरवधारी चिंत हमारी जानिय भगतिन पूजा जो भब भए बंजन मुनी मन रंजन गंजन भीपति बरू था पनब चक्रम बानी छारी शयानी चरन सकल सुरजू था जिनोंने बिना किसी के दूसरे संगी अथवा सहाए के अकेले ही या स्वेंग अपने त्रिवून रूप ब्रह्मा विश्णू सीव रूप बनकर अथवा बिना किसी उपादान कारण के अर्था स्वेंग ही स्रिष्टी का तीन प्रकार की स्रिष्टी की उत्पन की वे और भी पत्लियों के समूह को नस्त करने वाले हैं हम सब देवताओं के समूह मन बचान और कर्म से चतुराई करने की बान छोड़कर उन भगवान की शरण आये हैं असारद सुर्तिशे सारिशय असे साजा कहू पू नहीं जाना यहीं दीन पियारे वेध पुकारे द्रबव सो सिरिभगवाना भब भारिधी मंदर सब विधी सुंदर गुन मंदिर सुख पुंजा पुनिसी दिसा कला सुरा परम भयातूरा नमथना थपद कंजा सरस्वती बेद सेस जी और संपुर्ण रिशी कोई भी जिन को नहीं जानते जिन्हें दीन पिये हैं ऐसा बेद पुकार कर कहते हैं वेही स्री भगवान हम पर दया करें हे संसारू की समुद्र के मतने के लिए मंदर आचल रूप सब प्रकार से सुंदर गुनों के धाम और सुखो की राशीनात आपके चरन कमलों में मुनी शिद्ध और सारे देवता भाय से अत्यांत ब्याकुल होकर नमस्कार करते हैं जानी सबै सुरभूमी सुनी बचन समेत सने अगगा नगीरा गंभीर भाई हरनी शोक शंदे देवता और प्रित्वी को भाई भी जानकर और उनके सने हुप्त बचन सुनकर शोक और संदे को हरने वाले गंभीर आकास बानी हुई जानी डर पहु मुनी सिद्ध सुरेशा अत्तुमही लाग धरिहों नरबेशा अंसन सहित अम्मनु जय अबतारा अले हुँ दिनकर बंस उदारा हे मुनी सिद्ध और देवताओं के स्वामियों डरो मत तुमहारे लिए मैं मनुष का रूपधारन करूंगा और उदार पवित्र सुर्जबंस में अंसो सहित मनुष का अवतार लूंगा अकस्यप अदिती अमहातपकिना अतिनको मैं पूरा बबर दिन्हा अते दसरत कौसल्या रूपा अकौसलपूरी प्रकठे नरभूपा कस्यप अदिती ने बड़ा भारी तप किया था मैं पहले ही उनको बर दे चुका हूँ वेही दसरत और कासल्या के रूप में मनुष्यों के राजा होकर स्री अयोध्यापूरी में प्रकठ हुए है अतिन के ग्रिह आवतरी हूँ जाई अरगु कुलती लकतो था अरिव भाई नारद बचन अस्षत्य सब करी हूँ अपरमशक्ति समेत अवतरी हूँ उन्ही के घर जाकर मैं रख कुल स्रेष्ट चार भाईयों के रूप में अवतर लूँगा नारद के सब बचन में शत्त करूँगा और अपनी परासक्ति के सहित अवतर लूँगा हरी हूँ सकल अभूमी गरू आई अनिरव है हो भुदेबू सब जाई अगगन ब्रह्म बानी सुनिकाना अतूरत फिरे सुरहिर्दय जुराना तब ब्रह्मा अधर नी समुझावा अभै भै भरोस जिये आवा मैं प्रिथवी का शब भार हर लूँगा हेदित ब्रिंद तुम निरवय हो जाओ आकास में ब्रह्म भगवान की बानी को कान से सुनकर देवता तुरहंट लौट गये उनका हिर्दय शिता लो गया तब ब्रह्मा जी ने प्रिथवी को समझाया वह भी निरवय हुई और उस के जी में भरोसा आ गया निजलो कहीं बिरंचिगे देव नई है सिखाई अब बानरतन धरी धरी महीं हरी पद से बहु जाई देवताओं को ही सिखा कर कि बानरों का सरीर धर धर कर तुम लोग पृत्वी पर जाकर भगवान की चर्मों की शेवा करो ब्रह्मा जी अपने लो जैसिया राम जय जय हनुमान सियावर राम चंद्र की जय अजवद्या राम लला की जय पवंसुत हनुमान की जय ब्रिंदावन बिहारी लाल की जय बोलो भाई शब शंतन की जय हर हर महादेव जय शिव संभो जय शिव संभो